और आजकल मुझे ब्लॉग बनाने का टाइम नहीं मिल रहा था और उसका रीज़न देख सकते हैं आप सामने, ये टीन सेट लगाना था और टीन सेट लगाने की ज़रूरत इसीलिए पड़ी क्योंकि भाई बगल पड़ोसियों ने कैमरा लगा दिया था छत में और रात को भाई कैमरे का फोकस लाइट के साथ हमारे घर की तरफ काफ़ी ज़्यादा आ रहा था। तो अभी भाई डुग्गू पार्टी लेके आ गया और साथ में भाई कोको कोला भी आ रखा और चाउमीन कितना है भाई, रॉकी भी हमारे साथ चाउमीन खाएगा ना रॉकी। मेरे प्लेट में कम डाल दिया है तो मैंने कहा भाई चलो सबका बराबर करेंगे अच्छे से, ऐसे करना था मन। तो फिलहाल तो भाई ज़रूरत नहीं है, जैसे ही ज़रूरत पड़ जाएगी तो तभी लगाएंगे। सबसे पहले आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा प्रणाम। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का नंदनगर के खूबसूरत घाटी फरके से। और आजकल मुझे ब्लॉग बनाने का टाइम नहीं मिल रहा था और उसका रीज़न देख सकते हैं आप सामने, ये टीन सेट लगाना था और टीन सेट लगाने की ज़रूरत इसीलिए पड़ी क्योंकि भाई बगल पड़ोसियों ने कैमरा लगा दिया था छत में और रात को भाई कैमरे का फोकस लाइट के साथ हमारे घर की तरफ काफ़ी ज़्यादा आ रहा था। तो जब से भाई बगल पड़ोसियों ने कैमरा लगाया तब से भाई मम्मी लोग काफ़ी ज़्यादा गुस्से में है, यानी कि पूरा परिवार हमारा गुस्से में है। और मुझे दी लोगों का, भाई लोगों का दूर दूर से फ़ोन आए, क्या चल रहा है, ये क्या मैटर है, क्या हो रहा, क्या नहीं हो रहा। तो रियल में भाई जो भाई लोग बहन लोग बाहर रहते हैं तो उनको भाई दुख तो होता है कि यहाँ गाँव में क्या चल रहा है। फिर भाई मैंने फ़ोन पे बताया उनको कि यार इसका एक तोड़ है, तो उन्होंने कहा क्या तोड़ है, मैंने कहा मैं टीन सेट लगा रहा हूँ। टीन सेट लगाने से क्या होगा कि उधर की प्राइवेसी उधर ही तक रहेगी और इधर की प्राइवेसी इधर ही तक रहेगी। तो उन्होंने कहा ठीक है, ऐसा ही सही है। तो इस टीन सेट को लगाने में भाई काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा, ये पूरा सेट मैंने ही किया। और साथ में भाई मिस्त्री को लाया था मैं वैसे, लेकिन मिस्त्री आधे रास्ते आया, फिर उसके समझ में नहीं आई। उसने कहा यार इतने छोटे काम के लिए मैं क्यों आऊँ, इससे कोई फ़ायदा नहीं। और कैमरे के नाम सुन के वो डर गया कि कैमरा लगा है, मैं नहीं कर सकता तुम्हारा काम, पता नहीं क्यों। अभी के नंदानगर की मौसम की बात करें तो आसमान तो बिल्कुल क्लीन है और व्यू भी काफ़ी प्यारा लग रहा है भाई नंदानगर का, और हल्के हल्के वाइट बादल भी आसमान में। तो मम्मी लोग भाई सुबह चले गए थे खाना बना के मंदिर और अभी नहीं आए भाई, वो करीब अभी तीन बज गए हैं। और आज हम तीन सेट फिटिंग करने पे लगे थे, ये लास्ट वाला रह रखा था नीचे साइड का, तो भाई खाना नहीं बनाया हमने। तो अभी भाई डुग्गू पार्टी लेके आ गया और साथ में भाई कोको कोला भी आ रखा। और चाउमीन कितना है भाई, दो फुल प्लेट। अमन ये तो हाफ प्लेट लग रहा मुझे। नहीं यार, कहाँ से लाए तुम ये हैं? तो अमन को भाई काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा चाउमीन खाने में। नहीं अमन, हंस क्यों रहा तू, इतने हंस क्यों आ रहे? इसमें भी डालना ले, फिर इस वाले में भी डाल और इसके बाद भाई ये तीनों प्लेट में बराबर करो। ये तो प्लेट नहीं है वैसे, इसको क्या बोलते हैं? अच्छा।
बाउल।
और रॉकी को भी लग गई भाई आज भूख, रॉकी भी हमारे साथ चाउमीन खाएगा ना रॉकी। अच्छे से डालो, गिरा मत।
लाल
हाँ और थोड़ा इसमें से डाला, इस वाले से डाला अब थोड़ा सा।
डाल देंगे।
गिलास लेके आना, इसको ऐसे पियेंगे, बिना गिलास का तो पिया नहीं जाएगा वो।
हम दोनों ने पीना हम दो पी लेंगे भाई ऐसे ही।
अरे गिलास लेके आ, ये कैसे, अरे गिलास लेके आ भाई।
<laughs> मत लेगा मत लेगा
और जो ये रैपर है ना, इसको भाई डस्टबिन में डाल देना, ठीक है।
अभी तो आपने यहाँ नदी में बहाया आप बताओ।
क्या क्या नहाने जा रखे थे कि तुम?
नहीं।
इनका कोई भरोसा नहीं भाई। तो अमन ने वैसे भाई बराबर तो कर दिया, पर डुगू नाराज हो गया, और डुगू नाराज की वजह से अंदर भाग गया भाई कि मेरे प्लेट में कम डाल दिया है। तो मैंने कहा भाई चलो सबका बराबर करेंगे अच्छे से, ऐसे करना था अमन। और जो ये है ना, ठीक है ना भाई, रॉकी को भी काफ़ी ज़्यादा भूख लगा है, खा रे रॉकी खा। उधर साइड जगह नहीं हो रहा, दो ही बैठ सकते हैं, मुझे इधर बैठना पड़ेगा भाई। चलो हम भी ट्राई करते हैं कैसा हो रहा। चाउमीन वैसे ठीक हो रहा, पर भाई इसमें चटनी डालना पड़ेगा तब मज़ा आएगा। अभी बैलों को पानी पिलाने का टाइम भी हो गया है, पहले पानी पिला देते भाई। ले ये तो नहीं पिएगा, और पी रहा, और पी रहा भाई पानी। इसको वैसे मैंने सुबह पिला दिया था एक चक्कर पानी। पी ले भाई और पी ले, पी। दो चार दिन पहले भाई मम्मी लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही थी यहाँ से इधर उधर जाने में, क्योंकि जो ये तीन सेट लगा रखा ना मैंने, तो ये पूरा फिटिंग पहले भाई मैंने यहाँ पे किया। और जो ये नीचे वाला साइड का है ना, तो ये भाई अलग फिटिंग किया मैंने, क्योंकि यहाँ नहीं आ रहा था वो, यहाँ काफ़ी ज़्यादा लंबा साइड है। और अब तो भाई पूरा चौक खाली हो गया, और थोड़ा सा यहाँ पे पत्थर रहे हैं ये, और कुछ ईंटें हैं, तो इन ईंटों को भाई इधर साइड लगा देंगे दो तीन दिन बाद। तो फाइनली भाई टीन सेट फिट कर दिया है, और कुछ इस प्रकार से रहा भाई टीन सेट का व्यू। और इनके ऊपर से एक एक टीन सेट बाद में लगाएंगे, फिर छेद तो कर ही रखे मैंने, ये देखिए भाई हल्के हल्के दिख रहे होंगे। तो फिलहाल तो भाई ज़रूरत नहीं है, जैसे ही ज़रूरत पड़ जाएगी तो तभी लगाएंगे।
तो टीन सेट फिट करने से पहले भाई जो ये एंगल खड़े करेंगे ना, इनको भाई अच्छे से जाम किया हमने और जाम करने के बाद फिर इन पे टीन सेट लगाया और काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है भाई टीन सेट फिट करना। और एक हिसाब से भाई ये वाला काम ना जोखिम भरा काम है, अगर गलती से भाई पाँव वगैरह पे अगर ये चादर गिर गए ना तो पूरा पाँव कटता है। तो जो ये वाले एंगल रहे भाई इनको कम से कम ना यहाँ नीचे तक जाम कर रखा हमने, यानी कि इतनी दीवार पूरी खोलनी पड़ी और जितने भी एंगल देख रहे होंगे सभी जगहों पे खोला भाई हमने। अब तो ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गया, हिल भी नहीं रहे, टाइट हो गए। और जो आज का कर रखा हमने उधर साइड का वो अभी भाई कमज़ोर है, उसको हिला के कोई फ़ायदा नहीं भाई, रिस्क नहीं लेना है। तो ये देखिए भाई कुछ इस प्रकार से रहे टीन सेट की फिटिंग। तो यहाँ पे भाई एक छिमिले का पेड़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया था, लेकिन भाई यहाँ पे तोड़ने की वजह से ना पेड़ काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो गया इधर साइड से। अब पता नहीं भाई लगेंगे कि नहीं लगेंगे छिमले, वैसे भाई हल्के हल्के तो फूल भी लगे इन पे, क्या पता लग ही जाएंगे। जो ये दीवार के पत्थर नीचे गिरे रखे इन पत्थरों को भाई यहाँ दीवार में रख देंगे और कुछ पत्थर इधर साइड भी है भाई। तो यहाँ भाई बाहर साइड को हल्का छूट रहा था, यहाँ के लिए भी मैंने चादर का टुकड़ा काट रखा है। तो कुछ टाइम बाद भाई उस चादर के टुकड़े को इस पर फिट कर देंगे और इस पर भाई मैंने छेद भी कर रखे हैं अच्छे से, एक छेद ही है और एक यहाँ पे होगा कनेक्ट, फिर सीधे ऊपर होगा। ये रहे भाई वो टुकड़े, दो टुकड़े हैं ये, एक नीचे का है और एक ये ऊपर का। तो इधर साइड भाई ऊपर वाले चादर रहे, अगर बाई चांस ज़रूरत पड़ेगी ऊपर लगाने की तो तभी इन चादरों को लगाएंगे, नहीं तो फिलहाल ये चादर यहीं पे रहेंगे। तो जो ये वाला पीस बच रखा ना एंगल का, ये करीब भाई साढ़े नौ फीट आसपास होगा। तो ये भाई आने वाले समय में और जगहों पे काम करेगा, इसको भी भाई अच्छे से रखना पड़ेगा।